तो भाई लोग, जैसे कि यार आप सभी की डिमांड थी कि आप जो है भाई हमें लिथियम बैटरी का charger बना के दिखाओ, तो यार मैंने जो है charger तो यहाँ पे नहीं बना के दिखाया आपको, लेकिन गाइज मैंने जो है आपके लिए एक बैटरी पैक जरूर बना दिया है यहाँ पे, जिसकी मदद से आप जो है डिवाइस को, किसी भी छोटे डिवाइस को ऑपरेट भी कर पाएंगे और साथ ही साथ उन लिथियम बैटरी को चार्ज भी कर पाएंगे। तो इस वीडियो में मैंने सारी डिटेल दी है। चलिए सबसे पहले तो मैंने आपको जो है टी पी चालीस छप्पन जो हमारा module है वो दिखाया है, जो कि यहाँ पे दो बैटरी को एक साथ चार्ज ईजिली कर पाता है। इसके लिए सिंगल module भी आता है, सिंगल आईसी का, उसको भी आप यहाँ पे ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे जो है मैं यहाँ पे एक कार्डबोर्ड ले रहा हूँ जिसके ऊपर जो है मैं इसको सबको लगाने वाला हूँ। जैसे कि यार आप सभी ने थंबनेल तो देख ही लिया होगा। तो गाइज यहाँ पे जो है सबसे पहले हमें क्या करना है, कुछ गाइज कंडीशन है, अब आप ऐसा मत करना कि हम भी बना लेंगे इसको, तो एकदम से थोड़ा सा देख लेना है, क्योंकि मैंने जो है यहाँ पे जो बैटरी कनेक्ट की है वो किस तरह से कनेक्ट की है, सीरीज़ में कनेक्ट की है, पैरेलल में कनेक्ट किए हैं। अगर आप इनको सीरीज़ में कर देते हैं तो ये चलने वाला बिल्कुल भी नहीं है, ना तो चार्ज होगी बैटरी और साथ ही साथ आपका जो डिवाइस है वो भी यहाँ पे डैमेज हो सकता है। तो इसलिए जो है आपको वीडियो पूरी देखनी है। और साथ ही साथ यार यहाँ पे देख सकते हैं मैं जो है यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ इनको पैरेलल में, तो देख सकते हैं यहाँ पे बैटरी किस तरह से मैंने उठाई हुई है और इनके जो माइनस माइनस पॉइंट है वो एक साथ ज्वाइंट कर दिए, प्लस प्लस पॉइंट एक साथ ज्वाइंट करते हैं, जिससे क्या होगा हमारी जो वोल्टेज है वो तो उतनी रहेगी, लेकिन इसके जो एम एच है वो यहाँ पे बढ़ जाएंगे, मतलब जो हमारे एम्पियर है वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाएंगे, जिससे हमें जो है बैकअप काफ़ी लॉन्ग टाइम तक मिलता रहेगा। तो गाइज इसलिए आपको जो भी, आपको भी जो है इस module को देखते हुए, क्योंकि हमारा जो module है ये जो है चार पॉइंट कुछ वोल्टेज देता है, चार पॉइंट दो, चार पॉइंट पाँच इतनी तक वोल्टेज देता है ये आउटपुट में, जिससे हमारी जो सेल है वो इजीली चार्ज हो पाए। पर अगर हम इसमें जो है सीरीज़ में कनेक्ट कर देते हैं तो सीरीज़ में आप सभी को पता होगा कि वोल्टेज जो है ऐड हो जाती है। तो थ्री पॉइंट सेवन और थ्री पॉइंट सेवन कितना हो जाएगा आप सभी को ये पता ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप कैलकुलेट करके देख लेना कि कितना ये बैठने वाला है और साथ ही साथ आपका module इसको चार्ज कर पाएगा या फिर नहीं कर पाएगा। तो इसलिए ही मैं गाइज यहाँ पे इनको पैरेलल में कनेक्ट कर रहा हूँ। I hope आपको, आपको जो है ये वाली कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। तो सिंपल मैंने जो है इसके माइनस माइनस किस तरह से कनेक्ट किया है वो देख लेना। अब यहाँ पे प्लस प्लस देख रहे हैं वो किस तरह से कनेक्ट करने हैं, वो भी बस आपको एक वायर लेना है, उसके बीच में लगा देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लगा दिया तो ये हो गई हमारी यहाँ पे बैटरी बन चुकी है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें जो है अपना टी पी चालीस छप्पन जो हमारा module है, चार्जिंग module है, उसको लेना है। ले लिया मैंने आपको, ठीक है। तो यहाँ से जो है अब आपको क्या करना है, इसके जो वायर्स हैं, प्लस वाला वायर और माइनस वाला वायर, दोनों अलग-अलग पॉइंट से निकालने हैं, जैसे कि अभी मैं यहाँ पे निकालने वाला हूँ। आप कोई से भी सेल पे कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यार यहाँ से जो है मैंने वायर्स ले लिए हैं और इनको जो है अभी मैं कनेक्ट करने वाला हूँ बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव पे। उसके बाद हम इन वायर्स को कनेक्ट करेंगे जो हमारा module है चार्जिंग module उसके ऊपर। उसके ऊपर किस तरह से कनेक्ट करना है वो भी देखना है आपको। चलिए सबसे पहले तो हम बैटरी के ऊपर कनेक्ट, और गाइस बैटरी के आप कोई से भी सेल पे कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमने जो है सेल को एक दूसरे के साथ पहले से ही ऑलरेडी से ज्वाइंट किया हुआ है, तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। चलो भाई यहाँ पे जो है इसको सोल्डर कर देते हैं जल्दी से।
चलो भाई यहाँ पे जो है ये ब्लैक वाला वायर जो है हमारा वो सोल्ड हो चुका है इजीली। और चलिए अब जो है हम रेड वाले को भी जल्दी से कनेक्ट करते हैं इसके ऊपर, जिससे टाइम थोड़ा कम लगे और यार सभी के पास इतना डेटा नहीं होता कि पूरी पूरी लॉन्ग वीडियो देख पाएँ, तो इसलिए हम जो है थोड़ा जल्दी जल्दी कर देते हैं प्रोसेस को, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा ये जो दोनों वायर्स हैं वो इजीली कनेक्ट हो गए हैं। तो यार इतने में तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको, अगर फिर भी दिक्कत आ रही है तो हमें जो है कमेंट करके आप बता, बता सकते हैं। और यार कोई भी वीडियो में अगर आपको गलत चीज़ दिखती है या फिर कुछ भी चीज़ ऐसी दिखती है जो आपको अच्छी नहीं लगी तो आप हमें जो है फीडबैक ज़रूर दें यार कमेंट में। कमेंट इसलिए ही बनाई गई है आप हमें बता सकें कि भाई ये चीज़ में कमी है या फिर ये चीज़ बेकार है, इसको ठीक करो या फिर वो चीज़ ठीक करो, तो हम जो है उसको यार ज़रूर करेंगे। आप सब जब तक नहीं बताएंगे तो यार हमें जो है ये चीज़ें कैसे पता चलेंगी, ठीक है। तो नॉर्मली ये चीज़ हो गई है। और गाइस नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनानी है वो भी आप जो है कमेंट कर दिया करें, जिससे हमें भी पता चल जाए कि हाँ भाई हमारे जो भाई हैं, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं, उनको ये चीज़ें चाहिए, उनको ये ज़रूरत है, तो हम जो है उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो बना देते हैं, ठीक है। तो यार अभी जो है मेरे पास यहाँ पे जो है फेविक्विक है, इससे मैं जो है चिपका रहा हूँ यहाँ पे module को, जिससे हमारा module यहाँ पे बार बार हिलेगा नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको भी करनी है, वरना क्या होगा गाइस जब आप इसमें charger को कनेक्ट करेंगे तो ये जो है हिलेगा, उसके बाद आपका ये जो जैक लगा हुआ है इसके ऊपर ये भी टूट सकता है या फिर उखड़ सकता है इसमें से। तो इसीलिए आपको जो है ये यहाँ से चिपका देनी है। चिपकाने के बाद अब जो है आपको यहाँ पे प्लस वाला वायर और माइनस वाला वायर आपको जो है module के ऊपर भी कनेक्ट करना है। चलिए कनेक्ट करते हैं, थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं वीडियो को जिससे अच्छी तरीके से दिखाई दे आपको। तो बैटरी का नेगेटिव वाला वो रहा जिसपे मैं ब्लैक वाला वायर जो है यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ। चलो भाई इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं जल्दी से। और इसके जो गाइस साइड में दिख रहा है ना आपको एक पॉइंट बना हुआ जो आउटपुट माइनस लिखा हुआ है जिसके ऊपर, उसके ऊपर जो है आपको आउटपुट वाले वायर्स कनेक्ट करने हैं, जिससे आपको जो है सप्लाई लेनी है इस circuit में से। तो उसको भी हम कनेक्ट करेंगे, जिससे बार बार हमें ये नहीं करना पड़ेगा कि हमें जो है डिवाइस चलाने के लिए यहाँ से चार्ज करी बैटरी, उसके बाद डिस्कनेक्ट करी, उसके बाद दूसरे उसमें लगाई जाके, ऐसा नहीं करना पड़ेगा। हमें सीधा यही उठा के सीधा अपने जो भी चीज़ चलानी है आपको वो चीज़ आप उससे जो है ऑपरेट कर पाएंगे ईजिली, ठीक है। तो यार ये जो है यहाँ से नॉर्मली हो चुका है सब कुछ, ये हो गया। अब हम, अब हमें जो है थोड़ा सा काम और रह गया है, जो कि हमें जो है यहाँ पे दो वायर्स कनेक्ट करने हैं आउटपुट के लिए। नॉर्मली सारी चीज़ें हो गई हैं, पर अभी जो है हमने जो है ये बैटरी चिपकाई नहीं है, तो इसके ऊपर भी चलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अभी फेविक्विक से इसके ऊपर भी थोड़ा डाल देता हूँ और इसको जो है इस कार्डबोर्ड के ऊपर इसको जो है चिपका देता हूँ। तो चलो यार इसको भी चिपकाते हैं जल्दी से। तो यार ये हिलती रहेगी, वरना वह खिंच भी सकती है, ये module को भी उखाड़ सकती है, तो इसलिए हमें जो है ये चिपकानी होगी। तो चलिए मैं जो है थोड़ी थोड़ी सी यहाँ पे लगा देता हूँ, ज़्यादा इसलिए नहीं लगा रहा हूँ यार, आगे जाके इसमें प्रॉब्लम होगी, इसमें जो है निशान बन जाएगा, छूटेगा नहीं है। तो यहाँ से जो है मैं इसको लगा चुका हूँ, तो हिल रही है अभी भी, तो एक मिनट ये लग जाएगी यार, थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। तो यहाँ से जो है ये सारी चीज़ें हो गई हैं। अब चलिए मैं जो है इनके वायर्स को भी यहाँ से कनेक्ट करता हूँ, आउटपुट के वायर्स को।
और यार जैसे कि आप सभी बोल रहे थे कि भाई आपकी जो है वेबसाइट कब तक आ जाएगी, तो यार वेबसाइट जो है मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है। जैसे ही डेवलपर पूरी कर देगा वेबसाइट को वैसे ही मैं जो है लॉन्च कर दूंगा वेबसाइट को, क्योंकि मुझे वेबसाइट बनानी नहीं आती है। वैसे कुछ चीज़ें आती हैं मुझे उसमें लैंग्वेज में कुछ चीज़ें आती हैं पर पूरी नहीं बना सकता मैं उसको, तो इसलिए जो है मैंने डेवलपर को दी है वो, तो डेवलपर उसको जो है कंप्लीट करके देगा, उसके बाद ही आपको जो है इस चैनल पे ही अपडेट मिल जाएगा। तो यार जिस जितनी जल्दी आपको है उससे ज़्यादा जल्दी मुझे है आप सभी को सामान देने के लिए, जिससे आप जो है अपने सारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर पाएँ और सामान भी आपको थोड़ा सा कम में मिल जाए, ठीक है। तो यार बार बार ये कमेंट ना करें आप, आपको जो चीज़ चाहिए वो आप मुझे बता सकते हैं कि भाई ये चीज़ रखना, ये चीज़ रखना। आप मुझे कमेंट में ये चीज़ बता सकते हैं कि भाई हमें जो है ये ये चीज़ें पसंद हैं, हमें ये ये चीज़ें लेनी है आपसे, तो उसकी जो है डिमांड मैं ज़्यादा रखूँगा, तो इसलिए ही मैं आपसे ये चीज़ कह रहा हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो है आउटपुट के वायर किस तरह से यहाँ पे लगाए हैं। तो थोड़ा वायर हिल गया था इसका, तो मैंने जो है इसको दोबारा से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो बातों ही बातों में यहाँ पे जो है हमारा circuit यहाँ पे बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, एक बार इसको चार्ज करके देखता हूँ मैं module के अंदर जो है यहाँ पे जो हमारा charger है उसको कनेक्ट करके देखता हूँ कि क्या हमारा ये जो बैटरी है या हमारा जो module है ये बैटरी को चार्ज कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, या फिर फुल हो चुकी है बैटरी। दोनों ही चीज़ें बताऊंगा मैं आपको। इसमें जो है दो लाइट्स दी होती हैं, एक रेड कलर की और एक यहाँ पे जो है ब्लू कलर की। जो रेड कलर की है अगर वो जलती हुई है तो वो जो है बैटरी चार्ज हो रही है, और अगर यहाँ पे ब्लू कलर की जल्दी जल जाती है लाइट तो वो जो है बैटरी यहाँ पे फुल हो चुकी है। ये चीज़ें तो आपको यार पता ही होगी अगर आपने ये यूज़ किया होगा, ठीक है। तो ये है हमारे आउटपुट के वायर्स, ठीक है। चलिए ये जो है हमारा यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब इसको जो है जल्दी से मैं एक बार charger कनेक्ट करके देखता हूँ उसमें। तो ये रही हमारी डाटा केबल, और चलिए लगाता हूँ एक बार मैं इसको charger को इसमें कनेक्ट करता हूँ और देखता हूँ कि क्या कंडीशन है। चलो भाई जल्दी से करते हैं इसको भी काम को। और आप जब भी इसको लगाएं तो आप जो है थोड़ा सा इसका जो जैक है उसके ऊपर हाथ रख लें, जिससे क्या होगा आप ज़्यादा से झटका नहीं लगाएंगे और ये जो आपका जैक है ये उखड़ेगा भी नहीं, इसमें से आपका module ख़राब नहीं होगा। तो मैंने जो है यहाँ से कनेक्ट कर दिया है और ईजिली मैंने जो है यहाँ पे देखा कि देखो भाई यहाँ पे जो है रेड लाइट जल चुकी है इसमें, तो मतलब कि हमारी बैटरी जो है अभी फ़िलहाल चार्ज हो रही है, चार्ज हो रही है। और जैसे ही यहाँ पे ब्लू लाइट जल जाएगी वैसे ही हमारी यहाँ पे बैटरी जो है दोनों फुल चार्ज हो जाएंगी। और ये मुझे लगता है जहाँ तक है ये एक घंटे के अंदर में या फिर डेढ़ घंटे के अंदर में ये फुल चार्ज हो जाएंगी। अगर इसमें से बिल्कुल डेड कंडीशन में है तो इतने में तो चार्ज हो ही जाएंगे, और अगर ये थोड़ी सी करंट बचे बचा हुआ है इसमें तो ये थोड़ा जल्दी भी चार्ज हो जाएंगे, ऐसा नहीं है कि इतना ही टाइम लेंगी, ठीक है। तो चलो भाई ये जो है हमारी यहाँ पे टेस्ट भी हो गई है। और चलिए जो आउटपुट्स के वायर्स मैंने यहाँ पे जो है निकाले थे उनको भी एक बार मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं कि क्या उनमें जो वोल्टेज है वो उतनी ही आ रही है या फिर उससे ज़्यादा आ रही है। तो चलो मैंने जो है मल्टीमीटर को यहाँ पे सेट कर दिया है और आपको ईजिली दिख भी पा रहा होगा।
तो ठीक है, चलो एक बार मैं जो है इसकी सप्लाई को भी चेक कर लेता हूँ कि आखिर इसमें कितनी वोल्टेज यहाँ पे दे रहा है। तो, तो यहाँ पे जो है गाइस 3.87 के अप्रोक्स में यहाँ पे वोल्टेज आ रही है। तो मतलब हमारी जो बैटरी है वो अच्छी तरीके से कनेक्ट है, module में भी अच्छी तरीके से कनेक्ट है, जिससे हमारा जो module है वो पूरी की पूरी सप्लाई दिखा रहा है, हाँ भाई इतनी है, और इसके जो एमएच है वो यहाँ पे बढ़ चुके हैं। तो यही फ़ायदा होता है गाइस बैटरी को पैरेलल में लगाने का। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं वो भी कमेंट जरूर से कर देना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को बस एक लाइक जरूर कर देना और कुछ मत करना। चैनल को Subscribe नहीं किया तो भाई यार क्या कर रहे हो, चैनल को जल्दी से Subscribe भी कर लो। तो बस गाइज, thanks for Watching.